कि हली तो हेलु स्टुरेंज्ट हम करें थे अमेरिक्टिन प्रेसजेट्ट लाज शर्ष में हम लेखिशी पावरस अपता प्रेसजेंट उसके अग्जक्ति पावस और गषिशट कॉंडियु करते हैं पावरस आघ पॉशिक्क आँसटि सेमेरिंग pass nut तो उसके other powers क्या है? अग्सक्तिव पावर, लेस्टेचर पावर, फिरनेशनल पावर, Joseph legal power and emergency powers फो इन सब powers से वो बहुत जादा powerful बन जाता है जो अमेरिका है अमेरिका में जितने भी powers है सब इसकीज़-सबवी powers प्रेस्टेट को नहीं दे गई है क्योंकि वहाँ पर separation of power उसका principle का rule चलता है जब वहाँ पर जो exactive power से है वो प्रेस्टेंट को दी गई है तो legislative power वो तो भी प्रेस्टेंट के पास है वो कैसे है तो constitution जो legislative power से है वो Congress को देते है लेकिन उसके पास फिर भी बहुत सारी legislative powers है जिस वज़े से वो एक supreme legislature भी बन जाता है तो पहले करते है legislative powers of the press है first of all right to send messages to the Congress सबसे पहले जो law making process है वो legislative powers होगी वो कैस के पास है Congress के पास है लेकिए उसके पास कौन सा right है right to send messages जहां करते हैं जिसका मिनी है draft of the bill बिल को कैसे बनाना है उन कौन से बिल बनाने है उन बिल को वो Congress में भीजता है वो message send करते है कि इस रिगारी कैसे बिल बनना चाहिए कौन सा बिल बनना चाहिए तो Congress almost जो उसकी बिल है उसका 3-4 बिल कैसे होते है जो प्रेजजेंट है message के group Congress में send करता है जो प्रेजजेंट कहता है वैसे ही बिल Congress में बन चाते हैं तो indirectly legislative power किसके हाफ में होगी प्रेजजेंट के पास होगी चाहिए law making powers है वो Congress के पास है लेकिन जो लोग बनते हैं वो लोग प्रेजजेंट की अपने मर्जी से ही बनते हैं तो हम आगे देखेंगे कि उसका बिल पर लोग पर कितना ज़्यादा कंट्रोल है जिस वज़े से Congress उसके अगेस्ट नहीं जा सकती है तो second one is to give approval over the bills passed by the Congress अगर Congress कोई भी बिल पास करती है उस बिल को approval किस की चाहिए प्रेजजेंट की चाहिए तब जाकर वो लोग बनते है जैसे इंडिया में भी है इंडिया में पार्लेमेंट जो भी बिल पास करती है वो बिल लोग कब बनेगा जब उसको हमारे देश का और प्रेजजेंट है वो अप्रूब करते है लाइक दिस अमेरिका में भी जो Congress है अगर वो किस बिल को पास कर देती है उसके बाद अगर वो प्रेजजेंट के द्वारा साइन होगा तबी हो रोग बनेगा अधर्वाइस वो रोग नहीं बन सकता तो प्रेजजेंट के पास वीटो पावर होती है वीटो पावर जिस वजे से जो प्रेज़ेंट है वो इस बिल को डिस अप्रूब भी कर सकता है जब वो डिस अप्रूब हो गया तो बिल दुबारा कॉंग्रेस के पास जाएगा अगर वो two-third majority के साथ separate houses में house of representative and senate में पास हो जाता है उसके बाद वो bill low बनता है तो बिल्कुल low बनाने के लिए president की approval की जुरूलत है जो president है उसकी जो veto powers है वो two types की veto powers है suspensory veto and pocket veto इसको meaning क्या है suspensory veto means जो president है वो president के पास जब bill आता है अगर bill में उसको बहुत सारे कम्या लगती है तो वो bill को suspend कर सकता है by using veto power meaning वो क्या करता है वो bill को sign नहीं करता है जब sign नहीं होगी उसकी signature के बिना bill low नहीं बढ़ सकता तो इसके लिए उनके पास सिर्फ 10 days का time होता है अगर 10 days के between president है वो president बिल को जो बिनी statutory actions है वो लेकर बापस Congress में पेज़ देता है तो उसमें दुबारा से अगर bill पास कर दिया गया means क्या हुआ house of representative and 10 दुबारा से truth and majority के साथ उस bill को पास कर देती है तो वो bill low बन जाता है उसके बाद प्रेजिटेंट के signature की जुरूरत नहीं होती जिकक होता है जब Congress session में होती है अगर Congress session में नहों तो फिर क्या होता है उसके पास एक pocket video है pocket video का मेनी क्या है जब bill law बनता है तो 10 days की between उनको sign करने होगे अगर प्रेजिट है प्रेजिट को पता है जो जे Congress है जे Congress 10 days से पहले ही कि इसका session complete हो जाएगा तो जो bill उसको अच्छे नहीं लगते जिसमें कुछ कम्या रह जाते है वो उनको sign नहीं करता मीनिक वो क्या हो जाते है वो उसको जो waste paper basket होती है उसमें throw कर देता है इसको जह ही कहा जाते है कि जो bill उसको अच्छे लगते है वो sign हो जाते है जो bill ननी अच्छे लगते है वो उन पर sign नहीं करता वो waste paper में चला जाता है तो जब Congress दुबारा से fashion में आएगी दुबारा से bill pass होगा फिर जाकर उसमें low बनेगा त उसे president है इस power को use करते हैं इस तरह Congress की दुआरा जितने भी लोग बनाए जाते हैं उनको वीटो पावर को use करकर वो उनके bill को loan नहीं बनने देती है नैक्सिस power to issue executive orders मीनिक क्या हुआ जो executive orders है वो issue कर सकते है इसका मीनिक है जब Congress शैशन में होती है तो उस time उसकी पास time की कमी ह होती है इस वती है वो क्या करती है जो बिल है बिल की सिर्फ outlining कर देती है कि इसमें क्या क्या होना चाहिए बाकि वो सभी पावर्स है वो प्रेजिट्ट को दे देती है कि आप इस बिल को complete law में convert कर दो तो इसका मीनिक हो गया Congress है Congress नहीं अपनी पावर्स किसको delegate कर दी to the president त होगी तो इसलिए जो प्रेजिट्ट है इसको delegative legislative भी कहा जाता है क्योंकि almost Congress हमेश्या ही ऐसा करती है बिल के outlines पास कर देती है बाकि भी जो प्रेजिट्ट है वो अग्जैक्टिव ओर्र दीता है और इस वज़े से जो उनके officers है वो बिल को खुद ही फिल करती है क्या कुछ होना चाहिए तो executive order issue करते प्रेजिट्ट के पास law making powers आ जाती है next is power to convene special session जो Congress का session नहीं हो रहा होता तो उस time special session convene किया जा सकता है जब प्रेजिट्ट चाहे कि Congress का session होना चाहिए तो उस time जो प्रेजिट्ट है वो Congress का session भी समन कर सकता है लाइक दिस power to adjourn the Congress जब Congress का session चल रहा होता है तो Congress का session है उसको प्रियोरिक क्यों करना होता है मिल्स खत्र करना होता है वो कैसे होता है जब दोनों houses है जे दोनों office में decide करते है कि session को प्रियोरिक करना है अगर इन दोनों में कोई agreement नहीं होता तो फिर क्या होता है जो प्रेजिट्ट है वो अपने आखी एक date fix करते है कि जो Congress का session है इसको कब adjourn करना है तो जे सब लैस्ट लेटी पावर प्रेजिट्ट के पास आदी तो प्रेज हो जाते हैं तो वो क्यों होता है तो उसकी पास कौन-कौन से methods है जिस वजिसे्टी है वो रदे सब्सक्रेद्ड करते है जो उनको पासकर कर देती है इस पर किसका पावर है exclusive power of the president इसलिए Congress की जो leaders होते हैं जो members होते हैं वो अपने near and dear को high post देने के लिए प्रेस्टेंट से जे गुचारिश करते हैं कि इसको आप high post पर अप्वाइंड कर लीजिए तो उसके लिए जुरूरी है कि वो प्रेस्टेंट की हर बात को माने influence दो अप्वाइडमेंट इसलिए जो लेजिए के पावर है वो प्रेस्टेंट को ही डेलेगेट की जाने लगी है वो पार्टी का लीडर भी होता है इसलिए जो बात वो कहते है पार्टी वो बात मान की है next is by broadcasting his views through radio and television जो president है radio television में अपनी views को broadcast करता है जिस्वजे से जन्ता उसकी बात को सुनती है वो अपनी आपको justify कर पाता है तो जे क्या होगी legislative powers of the president होगी next is financial powers of the president जो president है इसकी पास executive powers, legislative powers, financial powers, traditional powers, टुडिशन पावर सपी है जो financial powers है मिनिस पिनास के ऊपर control किसका है पिनास के ऊपर भी president का ही control है एकाउंटिंग एप 1921 से इससे जो पिनास की powers है वो किसको मिलगी है president को दिल गए है तो इससे पहले president के पास financial powers मैं थी अब जो budget प्रपेर किया जाता है वो under the supervision of the President ही किया जाते है President ही हर एक item को, income को, expenditure को control करते है President की influence की वज़े से जे budget है वो Congress में past भी हो जाते है जो budget है वो Congress में past होना जुरूरी है लेकिन वो past कैसे हो जाते है क्योंकि President का influence ही इतना जाला होते है कि कोई भी question नहीं पोचता President जो कहता है वो वैसे ही past हो जाता है तो जे financial powers किसके पास आगी President के पास आगी Next is judicial powers of the President President के पास बहुत सारी judicial powers भी है तो article 2 section 2 जे के provide कराता है President shall have the power to grant, reprieves and pardon 4 offences against the United States Except means इसको छोड़कर in case of impeachment अगर किसी के ऊपर impeachment का case नहीं चल रहा उसको छोड़कर बाकि इस सबी offences में चाहे capital punishment भी हो उसको भी वो mark कर सकता है वो किसी की भी जो punishment है उसको increase, decrease कर सकता है तो उसके पास बहुत जादा judicial powers है तो जैसे सुप्रीम कोड ने कोई punishment दे रही तो उसकी बाल सिर्फ प्रेजेंट ही है जो किसी की punishment को कम कर सकता है जैसे माउप कर सकता है तो जैसकी जो डिशन पावस होगी नेक्सिस अमरजंसी पावस उप्ता प्रेजेंट जो प्रेजेंट है इसकी कौन-कौन से अमरजंसी पावस भी है तो सबसे पहले अगर country में वोर होगी कौन करता है प्रेजेंट ही करता है जब उसके पास कोई option नहीं है तो वो चाता है कि अब हम इस country से वोर करेंगे तो इसका declaration प्रेजेंट ही देता है कि वोर्टी क्लियर होने वाली है और उसके बाद declaration of emergency deployment of forces अगर forces को deploy करना है suppression of revelation अगर किसी state में कोई violation हो रहा है उस तो suppress करने का order कौन देता है अगर वोर हो रही है वोर के बाद peace को conclude करना है जी किसकी पावर है प्रेजेंट की पावस है तो प्रेजेंट के पास बहुत सारी पावस होती है जिस वज़े से वह सच में ही पावर पुल बर चुका है तो इसके लिए जो पॉर्टर है वो क्या कहते हैं तो कहते हैं यूसे प्रेजेंट इस चीफ लेक्स लेडर चीफ अग्जेक्टिव चीफ कंडयक्टर औफ पॉर्ण फोर्सी इन डा अमेरिकल प्लेटिकल सिस्टम तो हम इनके वर्ट्स से कंक्ल्डूड करते हैं कि जो प्रेजेंट है वो यह सबसे ज़्यादा लेक्स लेक्स लेक्री पावर को अगसेक्टिव पावर को फोर्न फोर्ण पोर्सी को आप क्या पावर से हैं इनको कंप्लीट किया ने शेशन में करेंगे हम पूजी शेशन अच्छा लगा होगा अगर आपके क्रिक्यों आदेए तो पोस्केट इन दो कमेंट बोक्स और वीडियो अचली तो प्लीस लाइक एंड शेविच और फ्रेंड सेंट पिस्मों मुचंट सेंटा वड़े स्टीब